भारत मौसम विज्ञान विभाग आईएमडी ने कहा कि चक्रवात के गुरुवार शाम को बहुत गंभीर चक्रवाती तूफान के रूप में आने की उम्मीद है, जिसकी अधिकतम हवा की गति 150 किलोमीटर प्रति घंटे तक पहुंच सकती है। biparjoy के 15 जून की शाम को gujarat के जखाऊ तट के पास लैंडफॉल करने की उम्मीद है और यह कच्छ के रण के साथ साथ राजस्थान तक जाएगा। अरब सागर में उठे चक्रवाती तूफान biparjoy से भारी नुकसान की आशंका है। आईएमडी ने सौराष्ट्र और कच्छ के तटों के लिए चेतावनी जारी की है। मौसम विभाग ने इस तूफान को वीएससीएस यानी अति गंभीर चक्रवाती तूफान की श्रेणी में रखा है। पोरबंदर और ओखा में पांच पांच राहत दल और वलसुरा में 15 राहत दल नागरिक अधिकारियों को सहायता प्रदान करने के लिए तैयार हैं। जैसे ही शक्तिशाली चक्रवात biparjoy gujarat तट की ओर बढ़ा, अधिकारियों ने संवेदनशील क्षेत्रों से 50,000 लोगों को निकाला और राहत और बचाव उपायों के लिए आपदा प्रबंधन कर्मियों को तैनात किया।